दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को भारत की तरफ से डेवलप किए जाने वाले दो बड़े मिलिट्री इक्विपमेंटों के बारे में बताऊंगा, जिनमें सबसे पहला इक्विपमेंट तो है Uttam active electronical scan array radar, जिसे लेके बताया जा रहा है कि अब इसके एक अपग्रेडेड वर्जन को बनाया जा रहा है जो अधिक टीआर मॉड्यूल्स के साथ होगा और Tejas Mark 1A एयरक्राफ्टों में जो पहले के वेरिएंट का इस्तेमाल करने का बात कहा जा रहा था, अब बताया जा रहा है कि इसमें अधिक ताकतवर वाले ये अपग्रेडेड वेरिएंटों का इस्तेमाल किया जाएगा। जबकि वीडियो के आखिरी हिस्से में मैं आप लोगों को military transport aircraft C295 एयरक्राफ्टों के बेस में Airbus और TATA ग्रुप की तरफ से ज्वाइंटली एक सिविलियन aircraft बनाने के संभावनाओं के बारे में बताऊंगा जो इंडिया के उड़ान स्कीम में मददगार हो सकेगा। तो दोस्तों, नए अधिक टीआर मॉड्यूल्स वाले active electronical scan array fire control radar Uttam के बारे में और C295 एयरक्राफ्टों के सिविलियन वेरिएंटों के बारे में डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, रिपोर्ट के मुताबिक जो पिछले महीने गुजरात में डिफेंस एग्जीबिशन या फिर कहे तो डिफेंस एक्सपो 2022 को आयोजित किया गया था, वहां पे Defence Research and Development Organisation के radar and Electronics Development Establishment के तरफ से Uttam active electronical scan array fire control radar को भी प्रदर्शित किया गया था। लेकिन इससे पहले अन्य एग्जीबिशनों में या फिर कहे तो अन्य Electronics and Radar Development Establishment के तरफ से Uttam active electronical scan array radar को प्रदर्शित किया गया था, उससे ये जो रडार था ये संपूर्ण रूप से अलग है, क्योंकि दोस्तों इस रडार में नीचे लिखा हुआ था कि ये 912 टीआर मॉड्यूल्स वाला रडार है, जबकि पहले जो रडारों को दिखाया गया था वो बेसिकली 780 टीआर मॉड्यूल्स के साथ है। दोस्तों, टीआर मॉड्यूल्स का असल मतलब होता है ट्रांसमिट एंड रिसीवर मॉड्यूल्स, जो बेसिकली रडारों के सिग्नल्स को छोड़ने के लिए और इसके बाउंस बैक सिग्नल्स को कैप्चर करने के लिए इस्तेमाल होता है। दोस्तों, नया active electronical scan array radar या फिर कहे तो Uttam active electronical scan array radar के अतिरिक्त टीआर मॉड्यूल्स वाले इन वर्जन को लेकर बताया जा रहा है कि ये असल में मार्क टू वर्जन के रडार हो सकता है। पर दोस्तों, मार्क टू वर्जन के रडारों के बारे में तो पहले ही कई जगहों में जानकारी आ चुका है कि भारत की तरफ से इसका डेवलपमेंट का काम किया जा रहा है और इसका इस्तेमाल Tejas Mark 2 जैसे एयरक्राफ्टों में जहां पे किया जाएगा, तो वहीं पे अब बताया जा रहा है कि केवल मात्र Tejas Mark 2 एयरक्राफ्टों में ही इन रडारों का इस्तेमाल नहीं होगा, बल्कि सबसे पहले इन रडारों का इस्तेमाल Tejas Mk1A एयरक्राफ्टों में हो सकता है। हालांकि अब तक के प्लान के मुताबिक Tejas Mk1A एयरक्राफ्टों में सबसे पहले इजरायली एल्टा के E L M two zero five two active electronical scan array रडारों का इस्तेमाल किया जाएगा और करीबन 20 एयरक्राफ्टों में ऐसे इजरायली रडारों के इस्तेमाल के बाद इक्कीसवां एयरक्राफ्टों में Uttam active electronical scan array fire control radar के 780 मॉड्यूल वाले वर्जन का इस्तेमाल किया जाना है। पर अब बताया जा रहा है कि 780 मॉड्यूल के जगह में ये 912 मॉड्यूल के अतिरिक्त टीआर मॉड्यूल्स वाले वर्जन या फिर कहे तो अधिक ताकतवर वर्जन का इस्तेमाल किया जाएगा, जिससे कि शायद इक्कीसवां एयरक्राफ्टों के जगह में थोड़ा और बाद वाले एयरक्राफ्टों में ये रडार इस्तेमाल हो। इवन दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि रडारों को लेके हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और इसराइल के एल्टा कंपनी के बीच में भी एक बातचीत चल रहा है और माना जा रहा है कि इस बातचीत के सफल होने के साथ हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा इसराइल के एल्टा E L M two zero five two active electronically fire control रडारों के मैन्युफैक्चरिंग को टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के साथ भारत में किया जा सकता है। और दोस्तों, अगर ऐसे टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के साथ भारत में इसका मैन्युफैक्चरिंग होता है तो संभावित 20 रडारों से अतिरिक्त रडारों को भारत में निर्माण किया जाए और इन रडारों का इस्तेमाल Tejas Mk1A aircraft में किया जाए। मतलब दोस्तों, यहाँ पे जो संभावनाएं उभर के आ रहा है उसका सिंपल मतलब ये है कि 20 इजरायली रडार के जगह में अतिरिक्त इजरायली रडारों को भारत के लिए बना के Uttam active electronical scan array fire control radar के मॉडर्न वर्जन या फिर कहे तो ताकतवर वर्जन का इस्तेमाल Tejas mark one A aircraft में किया जाए। पर दोस्तों, इसके साथ साथ एक चुनौती ये भी है कि ये जो अतिरिक्त टीआर मॉड्यूल वाले रडार है इसका आकार पुराने रडार के मुकाबले में थोड़ा बड़ा होगा। हालांकि इस कारण से तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों में तो ऐसा कोई मुश्किल नहीं है, क्योंकि तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट के जो नोज कोन है वो तेजस मार्क वन एयरक्राफ्टों के मुकाबले में बड़ा है बोल के बताया जा रहा है, जो कि आसानी से ऐसे रडारों को एकोमोडेट कर सकेगा। पर तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों के लिए शायद ये थोड़ा बहुत चुनौतीपूर्ण हो, क्योंकि इससे एयरक्राफ्ट के नोज कोन में भी बदलाव किया जा सकता है या फिर एयरक्राफ्ट के नोज कोन के आकार में थोड़ा परिवर्तन किया जा सकता है। दोस्तों, इजरायली मेड रडार और भारत के Uttam active electronical scan array radar के 780 मॉड्यूल वाले रडारों के बीच के अगर अंतर को देखा जाए तो भारत के ये जो रडार है ये solid state gallium arsenide base radar है, जो कि 50 टारगेटों को ट्रैक और करीब करीब चार टारगेटों को एक साथ इंगेज करने में समर्थ है और इस तरीके के रडार का इस्तेमाल air to air, air to surface और एयर टू सी तीनों रोल में ही किया जा सकता है। E L M two zero five two रडारों को लेकर बताया जाता है कि ये 68 टारगेटों को एक साथ ट्रैक करने में सक्षम है, जबकि कितने टारगेटों को ये हवा में एक साथ एंगेज कर सकता है इसके बारे में जानकारी नहीं दिया गया है। ये रडार भी solid state Electronics radar है और इसमें solid state phase array technology का इस्तेमाल किया गया है। दोस्तों, रिपोर्ट के मुताबिक इजरायली जो रडार है इसके इफेक्टिव रेंज करीबन 200 किलोमीटर तक बताया जा रहा है, मतलब 200 किलोमीटर तक ये सरफेस और सी टारगेटों को जहां पे ट्रैक कर सकता है, तो वहीं पे 300 किलोमीटर तक बताया जाता है कि ये हवाई टारगेटों को ट्रैक करने में सक्षम है। हालांकि 300 किलोमीटर तक कितने टारगेटों को ये ट्रैक कर पाता है इसके बारे में जानकारी नहीं है, लेकिन भारत के जो Uttam active electronical scan array radar है इसके इफेक्टिव रेंज 100 किलोमीटर बताया जा रहा है और 100 किलोमीटर तक ये 50 टारगेटों को ट्रैक करने में सक्षम है। जबकि दोस्तों, जो टीआर मॉड्यूल्स को बढ़ाया जा रहा है इससे माना जा रहा है कि ये जो एयरक्राफ्ट है इसके टारगेटों के संख्या भी बढ़ेगा और साथ ही साथ इसके रेंज को भी बढ़ाया जा सकेगा। दोस्तों, चलिए आप जानते हैं वीडियो के दूसरे पार्ट के बारे में, मतलब सिविलियन C295 एयरक्राफ्टों के बारे में। दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि भारत के एक रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम है जिसे कि उड़ान कहा जाता है और इस स्कीम के अंतर्गत भारत के दुर्गम कस्बों को या फिर कहे जिलों को स्ट्रीमलाइन में लाने के लिए या फिर कहे तो कनेक्टेड करने के लिए एयर कॉरिडोर के साथ जोड़ा जा रहा है, जिसके लिए ऐसे एरिया में जहां पे एयर स्ट्रिप और एयरपोर्ट का निर्माण किया जा रहा है तो वहीं पे इस उड़ान स्कीम या फिर कहे तो रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम के लिए भारत को आने वाले समय में बड़े मात्रा में छोटे आकार के एयरक्राफ्टों का आवश्यकता होगा। और दोस्तों, इस आवश्यकताओं को देखते हुए बताया जा रहा है कि Airbus और TATA कंपनी के द्वारा jointly C295 M W एयरक्राफ्टों के एक ट्रांसपोर्ट वेरिएंट या फिर कहे तो सिविलियन वेरिएंट का निर्माण किया जा सकता है, जो बयालीस पैसेंजर्स और पांच क्रू मेंबर को कैरी करने में सक्षम होगा। हालांकि दोस्तों, अगर देखा जाए तो अब तक भारत में इन ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों के निर्माण का काम शुरू नहीं हुआ है और हाल ही में ही Airbus और TATA के जो ज्वाइंट वेंचर है उसके अंतर्गत बनाए जाने वाले एयरक्राफ्टों के निर्माण फैसिलिटी या फिर कहे तो फैक्ट्री के फाउंडेशन स्टोन को रखा गया है और ये आने वाले कुछ सालों के अंदर जहाँ पे तैयार होगा तो रिपोर्ट में वहीं पे बताया जा रहा है कि यहाँ पे indian air force के लिए करीबन 40 ट्रांसपोर्ट aircraft मतलब मिलिट्री ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों का निर्माण किया जाएगा, जबकि ये संभावनाएं और भी बढ़ सकता है क्योंकि कोस्ट गार्ड के तरफ से भी ऐसे एयरक्राफ्टों को लेके इंटरेस्ट दिखाया जा रहा है। दोस्तों ये जो एयरक्राफ्ट है ये शॉर्ट टेक ऑफ और शॉर्ट लैंडिंग कर सकता है, मतलब छोटे रनवे के ऊपर इवन बताया जा रहा है कि अनप्रिपेयर्ड रनवे के ऊपर भी ये टेक ऑफ और लैंडिंग कर सकता है, जिससे कि इन एयरक्राफ्टों के रीजनल कनेक्टिविटी या फिर कहे तो उड़ान स्कीम में इस्तेमाल होने के संभावनाएं काफी अधिक है, क्योंकि इस तरीके के स्कीम के अंतर्गत छोटे एयरक्राफ्टों के लिए ही एयर स्ट्रिप का निर्माण किया जाएगा जिसका आकार भी छोटा होगा। मतलब C295 एयरक्राफ्टों के अगर सिविलियन वेरिएंट बनता है तो इसका संभावना उड़ान स्कीम के अंतर्गत काफी अधिक होगा। दोस्तों फिलहाल इसे एक प्लान के रूप में देखा जा रहा है और इसे किस तरीके से आगे बढ़ाया जाएगा इसका तो फिलहाल कोई खुलासा नहीं हुआ है, लेकिन बताया जा रहा है कि इस प्लान को अगर TATA और Airbus कंपनी के अधिकारियों के द्वारा अप्रूव किया जाता है और आगे बढ़ाने का तैयारी किया जाता है तो गवर्नमेंट के सामने सिविलियन वेरिएंट के C295 MW एयरक्राफ्टों के एक ऑफर को या फिर कॉन्सेप्ट को रखा जा सकता है। दोस्तों इस कॉन्सेप्ट के अंतर्गत अगर सिविलियन वेरिएंट को बनाया जाता है तो माना जा रहा है कि इसके पीछे सेक्शन में एक रीड ऑफ रैंप डोर होगा और इसमें एडिशनल डोर्स को भी लाया जा सकता है ताकि पैसेंजर्स के मूवमेंट को और आसान किया जा सके। कॉकपिट के पिछले वाले सेक्शन में एक रिजर्व स्टोरेज को बनाया जा सकता है जो कि पैसेंजर्स के बैग्स को कैरी करने के लिए होगा। फिलहाल दोस्तों इसे लेके उस तरीके का क्लियरिटी नहीं आया है, पर माना जा रहा है कि ऐसी क्लियरिटी आने से यह डोमेस्टिक मार्केट में एक हलचल ला सकता है, क्योंकि ऑलरेडी एयरक्राफ्टों को भारत में मैन्युफैक्चर किया जा रहा है और एयरक्राफ्टों के जो कैपेबिलिटी और संभावनाओं का जिक्र किया जा रहा है ये भारत के आवश्यकताओं को बेहतरीन ढंग से पूरा कर सकेगा। दोस्तों अब चलिए थोड़ा सा जानते हैं C295 एयरक्राफ्टों के बारे में। दोस्तों ये जो एयरक्राफ्ट है इसे मिलिट्री ट्रांसपोर्ट aircraft मतलब मीडियम रोल के मिलिट्री ट्रांसपोर्ट aircraft के रूप में बनाया गया है, जो कि Airbus कंपनी की तरफ से फिलहाल मैन्युफैक्चर किया जाता है। एयरक्राफ्टों ने 28 नवंबर 1997 में अपना पहला उड़ान भरा और साल 2001 में इसे सर्विस में लाया गया। ये जो एयरक्राफ्ट है फिलहाल इसका इस्तेमाल कई सारे देशों के द्वारा किया जा रहा है, जिनमें Algeria, Angola, Bangladesh, Brazil, Canada, Chile, Colombia, Czech Republic, Ecuador, Egypt, Equatorial Guinea, Finland, Ghana, Indonesia, Ireland, Jordan, Kazakhstan, Mali, Mexico, Oman, Philippine, Poland, Portugal, Saudi Arabia, Senegal, Serbia, Spain, Thailand, United Arab Emirates, Uzbekistan और वियतनाम शामिल है। दोस्तों ऐसे एयरक्राफ्टों को फ्लाई करने के लिए दो क्रू मेंबर का आवश्यकता होता है और इसके कैपेसिटी असल में 73 ट्रूप्स का है, जबकि 48 पैराट्रूपर्स या फिर कहे तो 12 स्ट्रेचर्स को ये कैरी कर सकता है। इवन स्ट्रेच कंडीशन में ये 27 स्ट्रेचर्स को और 4 मेडिकल अटेंडेंट्स को कैरी करने का क्षमता रखता है। एयरक्राफ्ट के जो क्षमता है उसे लेके बताया जा रहा है कि ये नॉर्मल में 7050 किलोग्राम के पेलोड जहां पे ले सकता है, तो वहीं पे ओवरलोड कंडीशन में ये 9250 किलोग्राम के पेलोड को कैरी कर सकता है। एयरक्राफ्ट के लेंथ करीबन 24.46 मीटर मतलब 80 फीट 3 इंच है, तो वहीं पे विंग स्पैन करीबन 5.81 मीटर मतलब 84 फीट 8 इंच है। इसका हाइट 8.66 मीटर मतलब 28 फीट 5 इंच है तो वहीं पे इसका विंग एरिया 59 मीटर स्क्वायर या फिर कहे तो 640 स्क्वायर फीट है। एयरक्राफ्ट के maximum take off weight normally 21,000 kilogram है और ओवरलोड कंडीशन में 23,200 किलोग्राम है। Maximum landing weight normally 20,700 kilogram है जबकि ओवरलोड कंडीशन में ये 23,200 किलोग्राम है। एयरक्राफ्ट के फ्यूल कैपेसिटी करीबन 7,650 लीटर है और ये इन फ़्लाइट रिफ्यूलिंग प्रॉप से भी लैस है मतलब हवा में भी ये रिफ्यूल हो सकता है। एयरक्राफ्ट में दो Pratt Whitney Canada P W one twenty seven turboprop engine का इस्तेमाल हुआ है जिनमें से हर एक इंजन का क्षमता 2644 हॉर्स पावर या फिर 1972 किलोवाट है। परफॉर्मेंस को देखा जाए तो इसका क्रूजर स्पीड करीबन 482 किलोमीटर पर आवर बताया जा रहा है, जबकि इसका रेंज नॉर्मली 1555 किलोमीटर तक है। फेरी रेंज करीब करीब 5000 किलोमीटर है और सर्विस सीलिंग मतलब ऊंचाई में जाने का क्षमता एक इंजन के सहारे भी कम से कम 4125 मीटर मतलब 13533 फीट है, जबकि इसके एब्सोल्यूट सर्विस सीलिंग करीबन 9145 मीटर मतलब 30,000 फीट के आसपास है। दोस्तों इन एयरक्राफ्टों में से कुछ एयरक्राफ्टों को हथियारों से भी लैस किया गया है और रिपोर्ट के मुताबिक इसमें करीबन छह हार्ड पॉइंट्स है जिसका कैपेसिटी 800 किलोग्राम है। इवन सेंट्रल हार्ड पॉइंट तो अपने आप में ही 500 किलोग्राम के पेलोड को कैरी कर सकता है। हालाँकि इसके अलावा इन एयरक्राफ्टों के कई तरीके के वर्जन है जिसमें मेरीटाइम पेट्रोलिंग वर्जन से शुरू करके awacs version even weather department में इस्तेमाल होने वाले वेदर राडर वाला वर्जन भी शामिल है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।